दोस्तों किसी भी यूट्यूबर के लिए अपने YouTube Channel पर 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट करना पहला टास्क होता है और ये पहला माइलस्टोन होता है, क्योंकि 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट होने के बाद YouTube की तरफ से भी काफी सारे फीचर मिलते हैं। इस पर तो मैं पहले ही वीडियो बना चुका हूं। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जब आपके चैनल पर 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट हो जाए तो आपको कौन-कौन सी सेटिंग कर लेनी चाहिए अपने YouTube Channel पे, मतलब क्या-क्या चेंज कर देने चाहिए जिससे आपको काफी ज्यादा बेनिफिट होगा। तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करने के साथ-साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे भी क्लिक कर दीजिएगा। YouTube से जुड़े ऐसे वीडियो आपको यहाँ पे मिलते रहते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त योगी योगेंद्र और आप देख रहे हैं Creator Guide. दोस्तों यहाँ पे मैं एक चीज बता दूं, वैसे तो मैं जितनी भी आज सेटिंग बता रहा हूं इनमें से कुछ सेटिंग आप चैनल बनाते वक्त भी कर सकते हैं, लेकिन अगर बनाते वक्त आपने नहीं की है तो कम से कम 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट होने के बाद तो ये सारी सेटिंग आपको करनी ही करनी है। पहली सेटिंग के बारे में बात करते हैं। देखिए सबसे पहले अगर आपके चैनल को आपने बनाया, आपने वीडियो डालना स्टार्ट कर दिया, लेकिन किसी भी तरीके से 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट हो गए, मतलब 1000 लोगों ने आप पे भरोसा कर लिया और आपके चैनल को सब्सक्राइब कर लिया, मतलब अब ये चैनल आगे भी चलेगा क्योंकि पहला टास्क तो कंप्लीट हो गया। तो सबसे पहले आपको अपने चैनल का नेम देखना है कि जो आपने अपने चैनल का नेम रखा है उस नेम को जब हम YouTube पर सर्च करते हैं तो आपका चैनल सबसे ऊपर सर्च में आ रहा है या नहीं आ रहा है। क्योंकि जब भी मैं अपने टेक्निकल योगी चैनल पर लाइव स्ट्रीम करता हूं संडे को, तो मैं देखता हूं बहुत सारे लोगों का चैनल सर्च में ही नहीं आता, तो मैं उनके चैनल को पिक भी कर लेता हूं, लेकिन जब सर्च में नहीं आता तो मैं उनके चैनल को चेक ही नहीं कर पाता। अब अगर मान लीजिए आपका चैनल सर्च में आ रहा है तब तो ठीक है, और अगर नहीं आ रहा है तो इसको सर्च में लाने के लिए आपको चैनल का पूरा SEO करना पड़ेगा, अबाउट लिखना पड़ेगा, चैनल के कीवर्ड डालने पड़ेंगे और आपको एक यूनिक नेम भी सोचना पड़ेगा। अगर आपको लगता है कि आपके चैनल का नेम ही यूनिक नहीं है, इस नेम से पहले से और चैनल है, तो आपको नेम भी बदलना पड़ सकता है। तो ये चीजें आप करें, इसको आप जीरो सब्सक्राइबर भी कर सकते हैं, लेकिन अगर नहीं किया है तो 1000 सब्सक्राइबर पे तो आपको करना ही करना है। और अगर आपको नहीं पता कि भाई चैनल का SEO हम कैसे करते हैं, तो इस पर एक प्रॉपर मैंने वीडियो बनाया है, उसका जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाकर आप देख लीजिएगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं, आपको 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट होने के बाद इस चैनल के नेम से, जो भी आपके चैनल का नेम है इसी नेम से, सेम नेम से आपको अपने सोशल मीडिया अकाउंट भी क्रिएट करने हैं, जैसे इंस्टाग्राम हो गया, फेसबुक हो गया, ट्विटर हो गया, ताकि अब भाई चैनल तो चल पड़ा है, हम इसकी एक ब्रांड इमेज बना सकें। और सारे के सारे जो सोशल मीडिया के लिंक है वो आपको अपने चैनल के अबाउट में भी डालने हैं, अपने चैनल के बैनर में भी आप लगा सकते हैं और अपनी हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल के रखने। इससे आपकी ब्रांड इमेज बनती चली जाएगी और ये बहुत ही सही रहता है। इसके अलावा मैं बता दूं, अगर आपके चैनल पर 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट हो गया है तो यार ऐसा तो बहुत कम होता है कि एक ही वीडियो डालने से आपके 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट हो जाए। आपने काफी सारी वीडियो भी डाली होगी, किसी पर ज्यादा व्यूज आए होंगे, किसी पर कम आए होंगे, हो सकता है आपने प्लेलिस्ट भी बना ली हो। इन सबको आप कस्टमाइज कर ले, अपने चैनल को कस्टमाइज जरूर करें। 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट होने के बाद आप इजीली कर पाएंगे। और यहाँ पे अपने चैनल को कस्टमाइज करने के लिए अगर आपको कोई ट्यूटोरियल देखना है तो मैंने ही सबसे अच्छा ट्यूटोरियल बना रखा है अपने दूसरे चैनल पर, आप जाके देख सकते हैं। मैं उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। आपको अपने होम पेज की सेटिंग बहुत अच्छे से करनी है, वहां पे अपने चैनल का ट्रेलर भी लगाना है और सब कुछ लगा के एक अच्छे से कस्टमाइज चैनल बना लेना है। इसके अलावा अगर आपके 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट हो गए तो आप अब तक भी अगर अपना कस्टम यूआरएल सेट नहीं कर पाए तो ये जरूर करें। आपको कस्टम यूआरएल वैसे तो 100 सब्सक्राइबर कंप्लीट करने पर ही कर लेना चाहिए, लेकिन चैनल का 30 दिन पुराना होना भी जरूरी है। तो अगर आप अच्छा कंटेंट बना रहे हैं तो आपके 30 दिन पुराने होने के बाद ही शायद 1000 सब्सक्राइबर तो हो ही जाएंगे, एक महीने में तो आप कर ही लेंगे। तो कभी भी हो 1000 सब्सक्राइबर अगर कंप्लीट हो गए तब आपको यूआरएल करना ही करना है। और अगर आपने 100 पे कर लिया तो भाई बहुत ही बढ़िया है। और अगर आपको यूआरएल सेट करना नहीं आता, उसका वीडियो मैंने इसी creator guide चैनल पे बना रखा है, आपको आई बटन में दे दूंगा, जाके देख लेगा। इसके बाद आपको अपना एक बढ़िया सा लोगो बनाना है, जो लोगो बहुत यूनिक है और वो अपने चैनल पे आप लगा दें। मैंने बहुत देखा है कुछ लोगों के बीस बीस हजार सब्सक्राइबर हो जाते हैं लेकिन अपने चैनल पे लोगो ही नहीं लगाते। तो 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट होने के बाद आपको लोगो लगाना है और अपने चैनल का एक आर्ट भी बहुत अच्छा सा लगा देना है। इसके बाद आप रेडी रहे, अगर आपका 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट होने के साथ साथ 4000 घंटे का वॉच टाइम भी कंप्लीट हो गया है तो आपको अपना पैन कार्ड बनवा लेना है, क्योंकि जब आप एडसेंस के लिए अप्लाई करोगे, बैंक में अकाउंट खुलवाओगे तो पैन कार्ड की बहुत रिक्वायरमेंट रहेगी, तो आप पैन कार्ड बनवा लें। और पैन कार्ड के साथ साथ अपना बैंक में अकाउंट भी ओपन करवाएं जिसमें आपको youtube का पैसा चाहिए, और आप अपने चैनल को मोनेटाइज के लिए भी अप्लाई कर दें। अप्लाई करना बहुत जरूरी है ताकि आपका चैनल जो है मोनेटाइज हो जाए। और कोशिश ये करें कि जब तक आपके 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट ना हो और 4000 घंटे का वॉच टाइम कंप्लीट ना हो तब तक आपके चैनल पर कोई कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक नहीं आए, क्योंकि अगर आ गई तो फिर आपको मोनेटाइज में प्रॉब्लम आएगी। तो ये सब वो सेटिंग्स है जो आपको 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट होने के बाद अपने चैनल पर जरूर से जरूर करनी चाहिए ताकि आपके चैनल को एक बूस्ट मिल सके। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे क्लिक करें। ऐसे कंटेंट आपको यहाँ पे मिलते रहेंगे। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।